हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा। स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों आपके लिए गुड न्यूज़ है, आज से रेगुलर वीडियो अपलोड होगा, ठीक है। आज हम बात करेंगे एनबीए के बारे में। क्लीवलैंड वर्सेस पोर्टलैंड के बीच मैच होने वाला है। अगर ये मुकाबला आप उठाकर देखिए तो ये मुकाबला इजी तरीके से क्लीवलैंड जीत जाएगा, ऐसा मुझे लग रहा है, ठीक है। बाकी दोस्तों स्टार्टिंग लाइनअप से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे पोर्टलैंड की बात करूँ तो दोस्तों आपको मालकम ब्रोगडन स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएगा, उसके साथ आपको कमारा देखने को मिलेगा, ठीक है। सेडो शार्प आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे जेरेमी ग्रांट है और सेंटर में दियांद्रे आइटन है। उसके बाद क्लीवलैंड की बात करूँ तो डेरियस गार्लैंड है, डोनोवन मिचेल है, मैक्स टूस आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएगा। उसका यहाँ पे इवान मोबले है और सेंटर में आपको जेरेट एलन देखने को मिल जाएगा। तो ये दोनों टीमों की स्टार्टिंग लाइनअप होने वाली है। तो ये लास्ट मैच का यहाँ पे रिकॉर्ड है, आप एक बार चेक कर सकते हो। डेरियस गार्लैंड ने काफ़ी अच्छा काम किया था दोस्तों, 19 पॉइंट के साथ 8 असिस्ट स्कोर किया था। और डोनोवन मिचेल दोस्तों सबसे यार कम हाइट का खिलाड़ी है, लेकिन फिर भी उसने 11 रिबाउंड ले लिए थे दोस्तों। 40 पॉइंट के साथ 3 स्टील किया था, वो भी 5 असिस्ट के साथ बहुत ही बढ़िया काम किया था और एक वन साइडेड मैच गया था ये। बाकी मैक्स टूस का परफॉर्मेंस देख सकते हो, बहुत ही लाजवाब खेल रहा है। इवन मोबली ने तो भी बहुत बढ़िया किया था, 17 पॉइंट के साथ 19 रिबाउंड और 7 ब्लॉक किए थे, जो काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस है। उसका जेरेट एलन भी दोस्तों कुछ खास नहीं किया था, लेकिन फिर भी ठीक है, कभी-कभी बहुत ही बढ़िया खेल जाता है। बेंच से आके आप चेक कर लेना परफॉर्मेंस सभी प्लेयर्स का, जिसमें से लवेट है और जॉर्ज नियंग काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल सकते हैं। क्लीवलैंड का सेकंड लास्ट गेम का भी परफॉर्मेंस टोरंटो रैप्टर्स से जीत कर आ रही है, तो ये भी आप देख लेना। अभी आज भाई लोग विनिंग की सिर्फ बात करेंगे। ये आज की विनिंग है भाई लोग, ये विजन 11 की आज की विनिंग है और ये सारी ड्रीम 11 की विनिंग आज की है। आज ही के ही सारे दोस्तों आप देख सकते हो एनबीएल की और दोस्तों एनबीए की आज की विनिंग है। यहाँ पे चेक करें, ढेर सारी विनिंग आप यहाँ पे कर रहे हैं, ये भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये सारी विनिंग आप देखिए, बहुत सारे क्लीनशिप हुए थे। ऐसा नहीं है भाई लोग आज ही विनिंग, कल की विनिंग मैं आपको बताता हूँ। ये सारी कल की विनिंग, ये सारी आज जो हमने टीम पोस्ट की थी वो है, और ये सारी कल की विनिंग एक ही है। तो यानी कि आपको विन करना है बास्केटबॉल में। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो विनिंग कराते हैं लेकिन पैसे लेते हैं। हम भाई आपके पास कोई भी पैसा नहीं लेते, बिल्कुल फ्री है। नीचे लिंक दे रहा हूँ, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एस एम टेलीग्राम चैनल का नेम है, नाम दोस्तों Flame Sports है, लिंक है नीचे, ज्वाइन कर लीजिए। जैसे आप हमारी ये वीडियो देख रहे हो, आपको यहाँ पे मोर दिख रहा होगा, उस पर बस आपको क्लिक करना है। जैसे ही प्रेस करेंगे आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे। तो ट्रेल ब्लेजर्स की बात करूँ तो ट्रेल ब्लेजर्स का एक बार आप देख सकते हो लास्ट गेम का परफॉर्मेंस दोस्तों इंडियाना पेसर्स को हराया था। यहाँ पे ऐतन की बात करूँ तो डबल डबल जेरेमी ग्रांट आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही होगा, बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहा है, ठीक है। मालकम ब्रोगडन की बात करूँ तो दोस्तों 24 पॉइंट है, 7 असिस्ट है। बाकी दोस्तों शेडन शार्प पहले अच्छा खेल रहा था जैसे मैंने आपको बोला, लेकिन दोस्तों बात की अभी कुछ बात करूँ लास्ट के कुछ मैचेस की तो अच्छा नहीं खेल रहा।
कमारा का दोस्तों लास्ट गेम में भी सत्रह मिनट मिला था और उससे पिछले गेम में भी सत्रह मिनट मिला था, यानी कि उसका टाइम डिक्रीज हो रहा है, आप चेक कर लेना। उसका दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो बेंच प्लेयर, जिसमें दोस्तों वॉकर है, डिराइथ है सेंटर, उसका हेंडरसन गार्ड है और मतीस थाइबुल गार्ड है, ठीक है। उसका यहाँ पे भी देख सकते हो ट्रेल ब्लेजर्स, जेरेमी ग्रांट दोस्तों बहुत ही बढ़िया फोर स्टील इसमें किए थे और दोस्तों इसमें किए थे उसने कहाँ पे तीन ब्लॉक किए थे, यानी कि दोस्तों अच्छा खासा ऑलराउंडर काम कर रहा है। और 22 पॉइंट उसमें भी यार, इसमें भी टीम हाई उसने 34 पॉइंट स्कोर किए थे। बाकी शेडन शार्प है, उससे अच्छा आपको मालकम ब्रॉगडन देखने को मिल जाएगा, दी आंद्रे एटन है, शायद दोनों मैच में उसने तेरह तेरह रिबाउंड लिए थे, आप चेक कर लेना। जैसे यहाँ पे कमारा को टर्म कम समय मिल रहा है, बाकी बेंच आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों अभी ड्रीम इलेवन टीम के बारे में बात करेंगे और पिछले काफ़ी सारा टाइम से दोस्तों आपको वीडियो अपडेट नहीं मिल रहा था, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन दोस्तों आज से आपको रेगुलर जो है अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। सभी मैचेस का तो हम नहीं कर पाएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसे मैचेस होंगे जो हम कवर करेंगे आपके लिए वीडियो में, ठीक है, ताकि आप दोस्तों जीएल जीत सको, आप अपनी एसएल की टीम सही से बना सको। और दोस्तों टेलीग्राम पे हम आपको सपोर्ट तो दे ही रहे हैं, ठीक है। जिसको दोस्तों कुछ भी फॉलो नहीं करना है, बस डायरेक्ट टीम चाहिए, वो टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। हमारा काम है आपको विनिंग कराना, हम आपको वहाँ पे विनिंग कराते रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे पीजी से स्टार्ट करते हैं। तो पीजी में क्या है कि अभी मालकम ब्रॉगडन पर नंबर वन पिक है पीजी सेक्शन में, हम उसको ज़रूर ले लेंगे। लेकिन बाद में दोस्तों तेरह क्रेडिट है यहाँ पे गार्लैंड के, जो ऑलमोस्ट दोस्तों ट्वेंटी पॉइंट पर गेम एवरेज कर रहा है। लेकिन मिचेल जो है वो काफ़ी बढ़िया है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी नाइन पॉइंट के आसपास एवरेज कर रहा है। फिर भी उसके क्रेडिट आप देख सकते हो ट्वेंटी वन क्रेडिट है भाई लोग, ये बहुत ज़्यादा क्रेडिट है। और दोस्तों यहाँ पे तेरह क्रेडिट है और यहाँ पे ट्वेंटी वन क्रेडिट है। ऑब्वियसली बहुत लोग जाएंगे कि जहाँ पे डेरियस गार्लैंड को हम पिक करें, लेकिन इसमें क्या है कि अगर दोस्तों यहाँ पे आपने मिचेल पिक नहीं किया, मान के चलिए कि आपने ये मिचेल पिक नहीं किया, तो यहाँ पे दोस्तों लवेट का 14.5 क्रेडिट मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है, इसको मैं नहीं लूँगा, ठीक है। और दोस्तों मैं एंथोनी साइमंस तो है नहीं, उसको तो मा, मा, और दोस्तों मैं इसको भी ना ले, तो दोस्तों यहाँ पे इसको भी, जेरोम को भी ना ले और मेरिम को भी ना ले, तो बचा कौन सा ऑप्शन दोस्तों? एक ही ऑप्शन बचता है। अगर आपको मिचेल नहीं लेना है तो हंड्रेड परसेंट आपको दोस्तों कमारा ही लेना पड़ेगा। मैं दोस्तों स्मॉल लीग की बात कर रहा हूँ, मैं कोई जीएल की बात नहीं कर रहा हूँ। जीएल में तो भाई लोग कुछ भी ट्राई कर सकते हैं, ये तो आपको पता होगा, ठीक है। फिर भी दोस्तों हम मैंने मिचेल नहीं लेना है मेरे को, क्योंकि यहाँ पे मैंने ब्रोगडन और गार्लैंड दोनों को लेना है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे क्या है कि अभी थोड़ा रिस्क ले रहे हैं, ठीक है। हम मिचेल को ड्रॉप करके थोड़ा बहुत रिस्क ले रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अगर मिचेल को हम स्टार प्लेयर बनाएंगे तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी हम उम्मीद कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया स्टार प्लेयर का ऑप्शन इस गेम में वही ऑप्शन होने वाला है। अगर हम मिचेल को ड्रॉप करेंगे तो स्टार प्लेयर के लिए दोस्तों दो ऑप्शन बन जाएंगे, आगे मैं आपको बताऊँगा, ठीक है।
स्मॉल फॉरवर्ड की बात करूँ तो शेड एंड शार्प पंद्रह क्रेडिट में मैं ड्रॉप करूँगा। ग्रैंड लीग की पिक है भाई लोग, बहुत ही बढ़िया सी अच्छी ग्रैंड लीग की पिक है। अभी इसमें एक ऑप्शन मैं आपको देना चाहता हूँ कि क्या है कल। कल दोस्तों यार मैक्स ट्रूस है बारह क्रेडिट का, उससे अच्छा आपको शार्प लेना है, ठीक है। तीन क्रेडिट अगर आपके पास एक्स्ट्रा बच रहे हैं, जिसमें दोस्तों बहुत कम उम्मीद है, लेकिन आप किसी भी तरह से मैनेज कर रहे हो तो आप मैक्स टू से पहले शार्प ले सकते हो। लेकिन मैं अभी ऐसा नहीं करने वाला क्योंकि मेरे को क्रेडिट बहुत ही ज़्यादा नीड है, चाहिए मुझे, इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पे उसके अलावा तो आपको यहाँ पे सारे ऑप्शन तो है नहीं। ओकोरो का ऑप्शन है, लेकिन वो मुझे नाइन पॉइंट फाइव क्रेडिट में बहुत ही ज़्यादा लग रहा है। आप ले सकते हो मतलब थाइबुल को, ऐसा कोई नहीं है, बीस प्लस मिनट वो खेलने के लिए आएगा ही, लेकिन कुछ खास स्कोरिंग नहीं करेगा ऐसा मुझे लग रहा है। डिफेंस में आप उसको ले सकते हो, डिफेंस अच्छा खासा करता है वो। इवन मोबले की बात करूँ तो बहुत ही बढ़िया सी पिक है, और जेरेमी ग्रांट, ये दोनों पिक आप मिस नहीं कर सकते स्मॉल लीग के लिए, जिस तरीके से दोनों खेल रहे हैं, ठीक है। उसका आप नीचे जाएंगे तो आपको जो नियंग आपको देखने को मिलेगा, ये भी काफ़ी अच्छी पिक है भाई लोग, ये भी फॉर्म में है। उसके बाद आगे चलेंगे, आगे दी अंदर है, जेरेट एलन है, ठीक है। बाकी यहाँ पे मैं कोई आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, दो ऑप्शन है जिसमें से अगर आइतन लेना है तो भी ले सकते हो, जेरेट एलन ग्यारह क्रेडिट में आपके लिए अच्छी पिक अवेलेबल मिल रहा है, आप उसको भी ले सकते हो। अभी मान अभी मेरे दिमाग में क्या आ रहा है कि मैं अभी यहाँ पे आइतन लूँ, यहाँ पे दोस्तों मैं जोध नियांग लूँ और यहाँ पे मैं लूँ मैक्स ट्रूस को, तो मेरी परफेक्ट टीम अभी बन रही है, तो अभी मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे टीम का प्रीव्यू आपको देखने को मिलेगा। ये स्टार्टिंग लाइनअप आउट होने से पहले की टीम है, अगर स्टार्टिंग लाइनअप में कुछ भी चेंजेस होगा या तो कोई खिलाड़ी आउट होता है, कोई खिलाड़ी इन होता है, ठीक है, इनका तो बहुत ही कम चांस है। कोई भी खिलाड़ी अगर आउट होता है तो दोस्तों लाइनअप में चेंज होगा तो टीम में भी चेंज होगा, ठीक है। तो नीचे दोस्तों लिंक दिया हुआ टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ पर लाइनअप वगैरह सब कुछ अपडेट करके टीम अपडेट करके आपको मिल जाएगा। बाकी स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन ये दो ऑप्शन अच्छे हैं दोस्तों, मोबली और ग्रांट, ठीक है। अगर मिचेल नहीं लेना है तो ये दोनों काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए होने वाले हैं। बाकी अगर आपको यहाँ पे जो है जेरेट एलन लेना है तो आप दोस्तों कुछ चेंजेस कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप ले सकते हो जोध नियांग की जगह आपके पास टेन क्रेडिट बच जाएंगे, लेकिन टेन क्रेडिट में दोस्तों ओकोरो से ओकोरो है, लेकिन ओकोरो से अच्छा मुझे थाइबुल लग रहा है। और यहाँ पे हेंडरसन को भी दोस्तों वो लोग टाइम दे रहे हैं, तो आप हेंडरसन को भी ले सकते हो, ऐसा कोई नहीं है कि हम उसको नहीं ले सकते। लेकिन इसमें क्या है कि शार्प आप ले सकते हो और यहाँ पे नियंग या तो फिर दोस्तों थाइबुल ले सकते हो। बाकी तो कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है भाई लोग, ये दोनों ही अच्छे ऑप्शन होने वाले। उससे अच्छा मेरे ख्याल से नियंग ऑप्शन हो सकता है यहाँ पे थाइबुल से। बाकी अगर थाइबुल्स को एक्स्ट्रा समय मिलेगा भाई लोग खेलने के लिए, नियंग को दोस्तों थोड़ा बहुत कम समय मिलेगा। तो प्रीव्यू कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा अगर आपको जेरेट एलन आपको यहाँ पे लेना है तो। बाकी अगर कुछ चेंजेस करना है, अगर आपको मान के चलिए कि दोनों मिचेल वाले टीम बनाई है तो दोस्तों मिचेल को ऑब्वियसली हम लेंगे। यहाँ पे दोनों में से कोई एक लेना है, ब्रोकडाउन लेना है या गार्डन लेना है, ठीक है। यहाँ पे थाइबुल लेंगे, हम ड्रॉप करेंगे मैक्स ट्रूस को। यहाँ पे जेरेमी ग्रांट को लेंगे, हम यहाँ पे जेरेट एलन को लेंगे, हम यहाँ पे मोबले को लेंगे।
दोस्तों 14.5 क्रेडिट बच रहा है, तो 14.5 क्रेडिट में से दोस्तों कमारा को तो हम नहीं ले सकते क्योंकि उसको टाइम डिक्रीज मिल रहा है, यानी कि उसका टाइम अभी जो है कम उसको मिल रहा है। जॉर्ज नियंग को शायद हम ले, ठीक है। बाकी नौ क्रेडिट बच रहा है, तो नौ क्रेडिट में तो भाई लोग उतनी अच्छी कोई पिक्स अवेलेबल है नहीं। यहाँ पे हेंडरसन अवेलेबल है और कमारा अवेलेबल है, दो दोस्तों पिक्स अवेलेबल है आपके लिए, वो आप ट्राई कर सकते हो। बाकी इसमें कुछ खास नहीं है। बाकी अगर यहाँ पे मोबली की जगह आप यहाँ पे दी अंदर ऐतन लेते हो तो आपके पास टेन क्रेडिट बचाएंगे, तो आप ओकोरो ले सकते हो, ठीक है। लेकिन फिर भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा ओकोरो, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आयतन की जगह दोस्तों मोबले ले रहा हूँ, या तो फिर एक और चेंजेस हो सकता है, आप यहाँ पे आयतन ले सकते हो, फिर जेरेट एलन को निकाल सकते हो, फिर आपके पास ट्वेंटी वन क्रेडिट बच जाएंगे तो आप दो क्रेडिट अच्छे खासे ले सकते हो, जिसमें मैक्स टूस का नाम आएगा और फिर नो क्रेडिट में आपके कोई सा भी खिलाड़ी ले सकते हो, जिसमें दोस्तों पहला नाम आएगा हेंडरसन का, ठीक है। मैच से अच्छा है मेरे ख्याल से हेंडरसन। बाकी आप अगर बहुत ही ज़्यादा सेफ पिक पसंद करेंगे तो आपके पास कमारा ऑप्शन अवेलेबल, भले क्रेडिट बच रहा है दोस्तों उसका कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। थाइबुल की जगह आप नहीं भाई लोग कोई और ट्राई नहीं कर सकते, यहाँ पे तेरह क्रेडिट बच रहा है और भी कोई ट्राई नहीं कर सकते विदाउट गार्लैंड, ठीक है। तो गार्लैंड अच्छी पिक है दोस्तों। मिचेला हो गया, गार्लैंड हो गया, यहाँ पे ग्रांट आ गया, एलन आ गया। तो दोस्तों हमने दिया राइटन को ड्रॉप किया है, हमने यहाँ पे मोबले को ड्रॉप किया है, हम यहाँ पे ट्रूस ले रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे तमारा ले रहे हैं। तो दोस्तों बाकी यहाँ पे देख सकते हो कमारा की जगह आप लेना चाहते हो कोई और खिलाड़ी, तो दोस्तों नाम आएगा यहाँ पे वोकर का, ठीक है। वोकर लेकिन बेंच से खेलेगा, कमारा स्टार्ट करेगा, सॉरी यहाँ पे थाइबुल अच्छी अच्छी है दोस्तों, ये देख लीजिए। यहाँ पे डोनो मिचेल है जिसको हमें स्टार प्लेयर बनाना है। वाइस कैप्टन की बात करूँ तो जेरेमी ग्रांट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला प्रीव्यू डोनो मिचेल वाला है, ये सभी दोस्तों आप ज़रूर इस पर फोकस करिएगा, ये भी अच्छी टीम है, ठीक है। बाकी दोनों में से कोई सी टीम फाइनल होगी वो लाइनअप के बाद ही पता चलेगा। तो इस वीडियो में इतना ही है, थोड़ा बहुत लॉन्ग वीडियो बन गया है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। बाकी ग्रैंड लीग की पिक्स की बात कर लेंगे तो ग्रैंड लीग में तो दोस्तों यहाँ पे ऐतन और एलन दोनों ग्रैंड लीग की पिक्स होने वाले हैं, लेकिन दोनों में से कोई एक तो ज़रूर पिक करेगा कोई ना कोई, ठीक है। यहाँ पे तो कोई नहीं है। यहाँ पे भी दोस्तों शार्प बहुत ही बढ़िया ग्रैंड लीग की पिक है जिसको मैंने आपको आगे ही बता दिया है, ठीक है। यहाँ पे लवेट बहुत कम लोग लेंगे, तो ये दोस्तों हिट और मिस पिक होने वाली है कैरस लवेट, उसका यहाँ पे तो कोई नहीं है, ठीक है भाई लोग। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।